प्रेदितों के कामों का वर्णन ग्यारवा अध्याए और प्रेदितों और भाईयों ने जो यहूदिया में थे सुना कि अन्य जातियों ने भी परमेश्वर का वचन मान लिया है और जब पत्रस एरुशले में आया तो खतना किये हुए लोग उससे वाद विवाद करने लग कर एक दर्शन देखा कि एक पात्र बड़ी चादर के समान चारों कोनों से लटकाया हुआ आकाश से उतर कर मेरे पास आया जब मैंने उस पर ध्यान किया तो प्रत्वी के चौपाए और बन पश्यू और रेंगने वाले जन्तु और आकाश के पक्षी देखे और यह उठ मार और खा मैंने कहा नहीं प्रभू नहीं क्योंकि कोई अपवित्र या अशुद्ध वस्तु मेरे मुह में कभी नहीं गई इसके उतर में अकाश से दूसरी बार शब्द हुआ कि जो कुछ परमेश्वर ने शुद्ध ठहराया है उससे अशुद्ध मत कहे तीन बार ऐ इसमें हम थे आखड़े हुए तब आत्मा ने मुझसे उनके साथ बे खटके हो लेने को कहा और ये छे भाई भी मेरे साथ हो लिए और हम उस मनुष के घर में गए और उसने बताया कि मैंने एक स्वरगदूत को अपने घर में खड़ा देखा जिसने मुझसे कहा कि याफा म में मनुष भेज कर शमौन को जो पत्रस कहलाता है बुलवा ले वह तुम से ऐसी बातें कहेगा जिनके द्वारा तू और तेरा सारा घराना उधार पाएगा जब मैं बातें करने लगा तो पवित्र आत्मा उन पर उसी रीती से उत्रा जिस रीती से आरंभ में हम पर उत्रा था तब मुझे प्रभू का वहवचन स्मरन आया जो उसने कहा कि योहन्ना ने तो पानी से बप्तिस्मा दिया परंतु तुम पवित्रात्म से बप्तिस्मा पाओगे सो जबकि परमेश्वन ने उन्हें भी वही दान दिया जो हमें प्रभू इश्य मसी पर विश्वास करने से मिला था तो मैं कौन था जो परमेश्वर को रोक सकता यह सुनकर वे चुप रहे और परमेश्वर की बढ़ाई करके कहने लगे तब तो परमेश्वर ने अन्य जा करते फीनिके और कुपरुस और अन्ताकिया में पहुँचे परन्तु यहुदियों को छोड किसी और को वचन न सुनाते थे परन्तु उन में से कितने कुपरुसी और कुरेनी थे जो अन्ताकिया में आकर युनानियों को भी प्रभू इश्यू के सुसमचार की बातने सुना और उन्होंने बर्नबास को अन्ताकिया भेजा। वह वहां पहुचकर और परमेशर के अनुग्रह को देखकर आनन्दित हुआ और सब को उपदेश दिया कि तन मन लगाकर प्रभू से लिप्टर हो। क्योंकि वह एक भला मनुश्र था और पवित्रात्मा और विश्वास से और और बहुत से लोग प्रभू में आ मिले। तब वह शाओल को ढूनने के लिए तरसुस को चला गया। और जब उससे मिला तो उससे अन्ताकिया मिलाया। और ऐसा हुआ कि वे एक वर्ष तक कलिस्या के साथ मिलते और बहुत लोगों को उपदेश देते रहे। और चेले सबसे पहले अन्ताकिया ही में मसीही कहलाये। उन्ही दिनों में कई भर्ष दक्ता यरुशलेम से अन्ताकिया में आये। उन में से अग्बुस नाम एक में खड़े होकर आत्मा की प्रेड़ना से यह बताया कि सारे जगत में बड़ा अकाल पड़ेगा। और वह अकाल अपनी अपनी पूंजी के अनुसार यहूदिया में रहने वाले भाईयों की सेवा के लिए कुछ भेजे। और उन्होंने ऐसा ही किया और बर्नबास और शाओल के हाथ प्राचीनों के पास कुछ भेज दिया।